हेलो माय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे MCB और MCCB में क्या डिफरेंस है। तो मेरे सामने जो आप देख रहे हो ये MCB है और ये MCCB है। तो इसके बारे में हम आज दोनों की मैं आपको जो है डिटेल में बताऊंगा और ओपन करके दिखाऊंगा कि कैसे वर्क करते हैं। बट उसके पहले मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, और क्योंकि मेरे मोस्टली वीडियो जो हैं practical ही रहते हैं। तो चालू करते हैं। पहले हम जो है थोड़ा थ्योरी पढ़ेंगे कि इन दोनों में अंतर क्या रहता है। तो MCB यानी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, उसके बाद में MCCB modulate case circuit breaker. तो MCB जो है इसको जो है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर क्यों कहा है, क्योंकि ये जो सर्किट ब्रेकर है इसका जो शॉर्टेड जो इसको जो है छोटे आकार में जो बनाया गया है उसके कारण जो है इसको MCB बोलते हैं और इसको जो है MCCB बोलते हैं। तो उसके बाद में MCB जो है वो अप टू जो है 100 एम्पियर तक की मार्केट में अवेलेबल है अभी तक, और जो MCCB है वो 4 एम्पियर से लेके 1000 एम्पियर तक है। उसके बाद में इंटरप्टिंग करंट जो है इसका 100 एम्पियर से 2500 एम्पियर तक है, और MCCB का है वो 10000 एम्पियर से 2 लाख एम्पियर है। तो ये जो इंटरप्टिंग करंट है ये क्या है, इंटरप्टिंग करंट मतलब कि जैसे इसमें MCB में 2500 एम्पियर करंट भी फ्लो हो गया तो भी जो है वो आ, बिना हार्मफुल हुए जो है वो सर्किट को प्रोटेक्ट कर देगी। मीन्स कि जो है वो MCB जो है 2500 एम्पियर आने पे भी जो है वो जलेगी नहीं, उसके पहले ही जो है हमारा जो सर्किट है उसको प्रोटेक्ट कर देगी। उसके बाद में जो MCB में प्रोटेक्शन है शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड दोनों से प्रोटेक्शन करती है, ठीक है। और वर्किंग दोनों का सेम ही है, MCB और MCCB दोनों का वर्किंग सेम है, शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड से प्रोटेक्शन करना। उसके बाद में MCB में जो ट्रिपिंग मैकेनिज्म है, ठीक है, जो ट्रिपिंग है वो है थर्मल ट्रिप। MCB में सिर्फ थर्मल ट्रिप होता है, ठीक है। मैं आपको दिखाऊंगा अभी थर्मल क्या चीज़ रहती है, ठीक है। उसके बाद में जो MCCB है इसमें थर्मल प्लस मैग्नेटिक ट्रिप, ठीक है। और ये जो ये MCB है इसमें जो है करंट वेरी नहीं होता, ठीक है, मीन्स इसकी जो है हम करंट की सेटिंग को वेरी नहीं कर सकते। और ये जो MCCB है इसमें जो है करंट की सेटिंग को वेरिएबल हम कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो ये मेरे पास में है, ये जो ये है ये मैग्नेटिक ट्रिप है, ठीक है, इसमें जो है थर्मल ट्रिप नहीं है, तो मैं आपको दिखाऊंगा ये, ठीक है। और ये जो ये है MCB, ये इसमें जो बायोमेट्रिक लगा है वो थर्म थर्मल टाइप का है, ठीक है। तो जो बायोमेट्रिक है वो आपने जो सिर्फ बताया जाता है कि जो है दो अलग अलग धातुओं का बना होता है, बट मैं आपको जो है और इजी बायोमेट्रिक जो है दिखाऊंगा अभी। तो ये हो गया। उसके बाद में पहले हम करते हैं MCB, ठीक है, वर्किंग।
शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड से प्रोटेक्ट करना, ठीक है। अब ये जो MCB है, और हाँ एक बात और ध्यान रखना, कोई सा भी आप सर्किट देख लेना, उसके नीचे आउट, नीचे इनकमिंग रहती है और ऊपर हमेशा आउटगोइंग रहती है, ठीक है। अब ये MCB जो है ये काम कैसे करती है, ठीक है, ये ख़राब हो गई थी MCB, तो अब देखो ये जो ये है, ये है इसका ट्रिपिंग का जो मैकेनिज्म है, ठीक है, ये जो ये है। और ये जो ये है, ये है इसका आर्क एक्सटिंग्विशर, ठीक है, मतलब जो जो आर्क जो बुझती है वो यहाँ आके बुझती है इसमें, ठीक है, या शॉर्ट सर्किट या ओवरलोड कुछ भी होगा, ठीक है। और ये है सोलेनॉइड, सोलेनॉइड मीन्स कोयल, जो सेंसिटिव कोयल होती है। अब क्या होता है, जैसे कि ये आउटगोइंग में कुछ भी शॉर्ट सर्किट हुआ तो शॉर्ट सर्किट होने पर क्या होता है इसमें, जैसी ये हमारी MCCB थी, ठीक है, ये इस तरीके से रहती है। अब जैसी शॉर्ट सर्किट होगा तो शॉर्ट सर्किट होने पे क्या होगा कि इसका ये जो ये बाईमेटलिक है, ठीक है, ये बाईमेटलिक इसका ये कॉन्टैक्ट रहता है, देखो ये जो ये है ना, ये बाईमेटलिक है, ये जो ये वाला है, ठीक है। अब जैसे ही शॉर्ट सर्किट हुआ, ओवरलोड हुआ, तो ये जो बाईमेटलिक है ये बैंड हो जाता है, और बैंड होने पे क्या होता है, जो ये कोयल का ये जो प्लेंजर है, ठीक है, ये इसको अट्रैक्ट करता है और इस तरीके से जो हमारी ये MCB है ये ट्रिप हो जाती है। ये देखो बाईमेटलिक इसमें ये है, ये जो ये है, ठीक है। अब जो हीट होता है वो ये वाला एलिमेंट है, ठीक है, सिर्फ इतना सा रहता है MCB में। और ये जो ये है, ये इसका पूरा का पूरा जो है ट्रिपिंग मैकेनिज्म है, ठीक है। इस तरीके से जो है ये, मान लो ये, ये तो अभी ख़राब हो चुका है इसका मैकेनिज्म, तो इस तरीके से रहता है। और जैसी ये देखो आप नीचे वाला ये देखना, ठीक है, ये जो इसका प्लेंजर है, तो जैसे ही शॉर्ट सर्किट हुआ या ओवरलोड हुआ तो ये बायोमेट्रिक बैंड होगा, और बैंड होने पे क्या होगा, इस तरीके से ये जो है, ये जो प्लेंजर है ये नीचे आ जाएगा और हमारी जो MCB है ये ट्रिप हो जाएगी। तो इसका तो जो है ये भी सिंपल है, ठीक है। अब और एक बात और कि देखो जो जिसमें सिर्फ एक जो है टर्मिनल आएगा और एक निकल जाएगा वो सिंगल पोल, जिसमें दो टर्मिनल आएंगे दो निकल जाएंगे वो दो पोल की, और जिसमें तीन आएंगे, ठीक है, एक तीन की भी रहती है, जैसे जो थ्री फेज में जो यूज़ करते हैं, ठीक है, वो तीन पोल की MCB रहती है। तो तीन पोल की क्यों, क्योंकि उसमें तीन वायर आएंगे, ठीक है। और उसके बाद में अब जो है मेन, ठीक है, MCCB modulate case circuit breaker, ठीक है। अब जो थर्म जो बायोमेट्रिक जो रहती है, ठीक है, बायोमेट्रिक आपने जो है देखी नहीं है, देखो इस तरीके का जो है बायोमेट्रिक रहता है। अब ये बायोमेट्रिक देखो आप, ये देखो इधर जो है, एक मिनट, देखो इधर जो है ये कॉपर का मेटल है और इधर जो है ये है एल्यूमिनियम का, तो ये बाईमेटलिक कहते हैं, इसको बाईमेटलिक बोलते हैं। तो ये बाईमेटलिक जो है ये दो जो है कंडक्टर को मिला के बनाया जाता है, मीन्स एक के ऊपर जो है ब्रिज किया जाता है। अब ये जैसे ये एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम के ऊपर जो है ये कॉपर को जो है हमने लेयर बिछा के इसकी ये ब्रिज करा हुआ है। तो क्या होगा, जैसी ये जो ये MCB है, ठीक है, अब क्या होगा, ये जब जब ये हीट होगा तो ये जो ये है ये फैलने लग जाएगा। तो फैलने पे क्या होगा, एक साइड कम फैलेगा, एक साइड ज़्यादा फैलेगा, ठीक है। तो जिस साइड ज़्यादा फैलेगा तो जैसे ये बैंड होगा ये, ठीक है, सॉरी ये ये जैसे ये बैंड होगा तो बैंड होने पे क्या होगा, ये इस तरीके से ट्रिप हो जाएगी, ठीक है। तो ये तो थी थर्मल ट्रिप। अब मैं आपको दिखाऊंगा मैग्नेटिक ट्रिप। तो बहुत सिंपल है ये भी, देखो ये अभी मेरी MCCB on है, ठीक है। अब इसमें जो है ये इनपुट, ये आउटपुट, ठीक है, ये मतलब कॉन्टैक्ट्स हैं इसके। और देखो ये यहाँ पर रहता है, ठीक है, ये है पुश टू ट्रिप, ठीक है। जैसी शॉर्ट सर्किट हुआ या कुछ भी हुआ या हमारे को चेक करना हुआ, ठीक है, तो ये देखना आप, ये इस तरीके से ये MCCB trip होती है। अब सेकंड ये इसकी रेटिंग जो है ये है पंद्रह एम्पियर की, ठीक है। अब ये क्योंकि ये मैग्नेटिक ट्रिप है तो ये जो है फिक्स रखी हुई हमने जो है पंद्रह एम्पियर, क्योंकि ये हमारे को जो है ये पंद्रह एम्पियर तक की यूज़ करनी थी। लेकिन जो दूसरी MCB भी हैं, जैसे कि थर्मल वाली हैं और ओवरलोड और कुछ तो जो है वो दोनों होती हैं, दोनों सेटिंग कर सकते हैं उसमें। तो उनमें भी क्या होता है, जो थर्मल वाली है उसमें बायोमेट्रिक रहता है, ठीक है, और ये जो मैग्नेटिक है, तो अब मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ, एक मिनट सॉरी। तो ये अब मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखो, ये इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर है, ये इसका पुश बटन, सॉरी बटन है जो कि ऑन ऑफ का बताता है हमारे को, ऑन है ऑफ है, ठीक है। अब ये देखो मैग्नेटिक ट्रिप है, इसमें जो है बायोमेट्रिक नहीं है, ठीक है, ये इंस्टेंटेनियस ट्रिप होती है। तो इंस्टेंटेनियस मीन्स तत्काल ट्रिप होती है, जैसे ही शॉर्ट सर्किट हुआ तुरंत ये ट्रिप हो जाएगी, क्योंकि हमारे को जो ये यूज़ करनी थी जहाँ पर, वहाँ पर ये थी। अब जो है, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इसके पार्ट्स के बारे में। तो कॉन्टैक्ट तो आपने समझ ही लिए। जो आर्क जो ठंडी होती है, ठीक है, वो यहाँ होती है। ये है इसका आर्क एक्सटिंग्विशर चैम्बर, ठीक है। जैसे ही जो भी, जैसे ये हीट हुआ या शॉर्ट सर्किट हुआ, तो जो क्योंकि MCB जो है वो उसका इंटरप्टिंग करंट बहुत ज़्यादा होता है, तो अब जैसे ही बहुत ज़्यादा हुआ, कुछ भी शॉर्ट सर्किट हुआ, तो आग जो बुझती है वो यहाँ आके बुझती है, ठीक है। और ये जो है अलग अलग जो है इस तरीके से मैं आपको निकाल के भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये इसको थिम्बल भी बोलते हैं बहुत सी लोग जो है, ठीक है। ये देखो, अब ये जो ये है, ठीक है, और ये जो ये MCB है, क्योंकि MCCB जो है वो इंडस्ट्रियल यूज़ होती है, क्योंकि बहुत महंगी होती है, तो इसलिए जो हम इसको घर में यूज़ नहीं करते। तो अब देखो इस पर क्या लिखा हुआ है, टेन एम्पियर एसी और फिफ्टीन एम्पियर जो है डीसी। आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, बट मेरे को दिखाई दे रहा है। तो 10 एम्पियर जो है हम इसको एसी में यूज़ कर सकते हैं और बी और सॉरी सोल और 15 एम्पियर जो है इसको हम डीसी में यूज़ करते हैं। तो क्या होता है कि ये तो इनकमिंग आ गई, अब ये इस साइड हो गया आउटगोइंग। तो आउटगोइंग में क्या होगा, जब भी शॉर्ट सर्किट होगा तो शॉर्ट सर्किट होने पर क्या होगा, क्योंकि ये मैग्नेटिक ट्रिप है तो जो बायोमेट्रिक होगी उसका तो सेम है MCB जैसा फंडा है, वो जो है थर्मल, उसका जो बायोमेट्रिक है वो हीट होगा और हीट होने पे वो बैंड होके ट्रिप हो जाएगा। तो जो दूसरी MCCB हैं उनमें भी ऐसा हो सकता है, बट ये मैग्नेटिक ट्रिप में क्या होता है कि जैसे हीट हुआ तो हीट होने पर क्या होगा कि ये जो कोयल है, ठीक है, ये सीटी नहीं है, ये कोयल है। तो कोयल क्या होगा कि इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट बनेगा। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट बनने पे क्या होगा कि ये देखो ये लोहे का है और ये देखो ये मैग्नेट है। तो एक मिनट, ये ठीक है, अब जैसी मैग्नेट बना इसका तो क्या होगा, ये आर्मेचर जो है इसका ये अट्रैक्ट करेगा और ये इस तरीके से जो है ट्रिप करा देगा, ठीक है। एक और बार आप समझो, ये देखो अभी ये जो है ये ऑन हो गया। अब जैसे ही शॉर्ट सर्किट हुआ तो शॉर्ट सर्किट होने पे क्या होगा, इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट बनेगा और इलेक्ट्रोमैग्नेट बनने के बाद में जो है, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेट बनेगा तो मैग्नेट का काम क्या है, लोहे की वस्तुओं को आकर्षित करना। आपने मेरा रिले वाला वीडियो नहीं देखा, रिले वाला वीडियो भी देखो, उसमें भी मैंने बताया कि इलेक्ट्रोमैग्नेट कैसे काम करता है। तो जैसे ही मैग्नेट बनेगा, मैग्नेट बनने के बाद में ये जो है, ये जो कोयल है, कोयल ये है इस तरीके से जो है ये अट्रैक्ट करेगा और जो हमारा जो जो सिस्टम है वो प्रोटेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके और जो बहुत सारी दूसरी MCCB हैं जिनमें जो है सेटिंग भी कर सकते हैं करंट की, जो क्योंकि ये वेरिएबल होती हैं, बट ये मेरे पास मैग्नेटिक वाली थी तो इसलिए मैंने आपको ये दिखा दी है। तो अब सेकंड थिंग ये है कि जो है कोयल काम कैसे करती है, तो कोयल का भी मैं आपको practical दिखाऊंगा कि कैसे वो जो है इलेक्ट्रोमैग्नेट बनता है उसका। तो और ये जो MCCB है ये इसका जो है इंटरप्टिंग करंट भी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो I hope कि आपको पसंद आया हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। So bye guys, next video के लिए।